जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wisdom Education पे। आज टेंथ मई 2021 है, dainik jagran के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट news analysis करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो न्यूज़ मुझे डिस्कस करना है आपके साथ वो यह है कि कृषि कानून विरोधी आंदोलन में युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म। देखो, कृषि विरोधी आंदोलन चल रहा है, कृषि कानून सरकार लाई थी, उसको विरोध में आंदोलन चल रहा है और अभी भी लगातार आंदोलन चल रहा है। वो इम्पोर्टेंट नहीं है आपके लिए। दो तीन बातें यहाँ अधिक इंपॉर्टेंट है इस न्यूज़ के संदर्भ में। पहला तो आपको ये जानकारी होना चाहिए कि कृषि कानून क्या है। सरकार जो तीन कृषि कानून लाई थी वो तीन कृषि कानून क्या था, उसका क्या प्रोविज़न है, उसमें सरकार का क्या पक्ष है और उसका आज तक विरोध क्यों हो रहा है, राइट। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने उस पर क्या स्टेटमेंट दिया है। तो एक कृषि कानून के बारे में आपको डिटेल से पता होना चाहिए। और दूसरा, चूँकि यहाँ पे सामूहिक दुष्कर्म हुआ तो सामूहिक दुष्कर्म के लिए भारत के संविधान में क्या प्रोविज़न किया गया है, सामूहिक दुष्कर्म के लिए क्या क्या सजाएं का प्रावधान किया गया है, तो इस पे हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे सामूहिक दुष्कर्म को लेकर के आज। देखो, 2012 में, दिसंबर 2012 में दिल्ली में दिल्ली बलात्कार की घटना हुई थी और वो कांड, निर्भया कांड, आज भी लोगों के जहन में है। काफ़ी कह सकते हो देश भर में इसके खिलाफ आंदोलन हुआ था, देश भर में इसके खिलाफ माहौल था कि बलात्कारियों को लेकर के सख्त से सख्त कानून बनाए जाने की ज़रूरत है। और इससे पहले 1990 के दशक में सुप्रीम कोर्ट ने विशाखा गाइडलाइन जारी किया था। विशाखा गाइडलाइन क्या है कि कार्यस्थल पे जहाँ पे मान लो महिलाएं और पुरुष मिलकर काम करती हैं, वहाँ पे अगर महिलाओं के साथ कोई उत्पीड़न होता है तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने विशाखा गाइडलाइन जारी किया था। और 2012 में दिल्ली में जो बलात्कार की घटना हुई थी, निर्भया कांड जो हुआ था, उसके बाद आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 पारित किया गया। और ये कानून जो लाया गया था, ये लाया गया था जस्टिस वर्मा समिति के सुझाव और उनके रिकमेंडेशन के आधार पे। अब देखो, इस अधिनियम में यौन हिंसा के मामले में कारावास की अवधि को बढ़ा करके उस मामलों में मृत्युदंड, यानी बलात्कार की घटना में मृत्युदंड तक का प्रावधान किया गया था, जिसमें पीड़िता की मौत हो जाती है या उसकी अवस्था मृतप्राय हो जाती है। यानी एक पीड़िता है, उसकी अवस्था अगर वो उसकी मृत्यु हो जाती है या उसकी अवस्था मृतप्राय हो जाती है, यानी वो कोमा वगैरह में चली जाती है, तो वैसे कंडीशन में जो कल्प्रिट होगा, जो अपराधी होगा, उसको मृत्युदंड तक का सजा का प्रावधान किया गया। अब देखो, ये जो सामूहिक बलात्कार का चूँकि यहाँ पे जिक्र है, तो सामूहिक बलात्कार के बारे में क्या कहा गया था कि सामूहिक बलात्कार के मामले में सज़ा 10 वर्ष की सज़ा से बढ़ा करके 20 वर्ष की सज़ा या आजीवन कारावास कर दिया गया। ये कोर्ट पे डिपेंड करेगा, कोर्ट इस मामले में क्या सज़ा देती है, या तो 20 वर्ष की सज़ा या उसको कारावास हो सकता है, आजीवन कारावास।
इस अधिनियम द्वारा अवांछनीय शारीरिक स्पर्श, शब्द या संकेत या यौन अनुग्रह करने की मांग करने को भी यौन अपराध की सूची में शामिल किया गया। यानी जो आप गंदे गंदे इशारा जो किया जाता है उस इशारे को भी यौन अपराध में शामिल किया गया है और उस इशारे को भी के तहत भी सज़ा मिल सकती है। अब देखो, किसी भी तरह का लड़की का पीछा करना पे तीन वर्ष की सज़ा, एसिड अटैक के मामले में सज़ा को दस वर्ष से बढ़ा करके आजीवन कारावास में बदल दिया गया। तो लड़की के पीछा करने में तीन वर्ष का सज़ा है और एसिड अटैक के मामले में सज़ा को दस वर्ष से बढ़ा करके आजीवन कारावास कर दिया गया। अब देखो, नाबालिगों के मामलों में कानून में क्या संशोधन किया गया। जम जम्मू कश्मीर में 2018 में जनवरी में कठुआ रेप कांड हुआ था, जिसमें आठ वर्ष के एक बच्चे के साथ रेप किया गया था और उसके बाद फिर पूरे देश भर में गर्म माहौल हो गया था। बलात्कारियों को लेकर के एक अलग माहौल हो गया था, आंदोलन देश भर में हो रहा था। और उसके बाद फिर इसी एक्ट में आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2018 लाया गया है, इसी में संशोधन किया गया और 2018 लाया गया। इसमें पहली बार यह प्रावधान किया गया कि 18 वर्ष से कम आयु के किसी बच्चे के साथ बलात्कार करने के मामले में न्यूनतम मतलब मिनिमम 20 वर्ष के सजा या मृत्युदंड का प्रावधान किया गया, राइट। इसके तहत आईपीसी के एक नया प्रावधान भी जोड़ा गया है, जिसके तहत 16 वर्ष से कम आयु के किसी लड़की के साथ बलात्कार के लिए न्यूनतम 20 वर्ष का कारावास या अधिकतम उम्र कैद की सजा हो सकती है। और आईपीसी की आईपीसी 1860 के तहत बलात्कार के मामले में न्यूनतम सजा को बढ़ाकर के सात वर्ष से दस वर्ष कर दिया गया। तो आईपीसी अधिनियम जो 1860 का अधिनियम है, अंग्रेजों के ज़माने का अधिनियम है, उसमें न्यूनतम सजा जो सात वर्ष का प्रावधान था उसको बढ़ा करके दस वर्ष कर दिया गया। तो ये बेसिक कुछ चीज़ें हैं जो सामूहिक दुष्कर्म या रेप को लेकर के किया गया प्रोविज़न, उसको लेकर के हमने डिस्कस किया, खास करके कठुआ रेप केस और निर्भया रेप केस के बाद जो कानून में सुधार हुआ उस सुधारों को लेकर के हमने डिस्कस किया। अब देखो सेकेंड न्यूज़ जो है यह न्यूज़ है। देखो कोरोना वायरस जो है काफ़ी पुरानी वायरस है। 2002 के आसपास में भी चीन में ये वायरस आया हुआ था, उसके बाद अरब वर्ल्ड में भी ये वायरस आया था और इस वायरस को जो नया संस्करण है, नया रूप है, उसको कोविड नाइन्टीन कहा गया। तो कोविड नाइन्टीन जो है नई वायरस है, कोरोना वायरस का एक पार्ट है जो 2019 में आया। अब क्या कर रहा है, यहाँ पे जो है एक दस्तावेज पकड़ाया है, अमेरिकी खुफिया विभाग के हाथ में एक दस्तावेज लगा है। इस दस्तावेज में कहा गया है कि छः साल से कोरोना वायरस के जरिए तीसरे विश्व युद्ध की तैयारी कर रहा था चीन।
तो इस जो है खुफिया दस्तावेज में कहा गया है कि चीन कोरोना वायरस का यूज कर रहा है विश्व के देशों का संतुलन बिगाड़ने के लिए, विश्व के तीसरे विश्व युद्ध के लिए जो है चीन इसका तैयारी कर रहा था छः वर्ष से, और साथ ही साथ चीन अपनी प्रभुत्ता बढ़ाने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। कहने का मतलब यह है कि कोरोना वायरस जो है मैन मेड वायरस है, राइट, और इसका उपयोग जैविक हथियार के रूप में चीन कर रहा था। बहरहाल इस पर अभी डब्ल्यू एच ओ कुछ बोली नहीं है, इसलिए हम इस पर डिटेल से एनालिसिस नहीं कर रहे हैं। लेकिन आप ये समझो कि न्यूक्लियर हथियार का समय नहीं है, वर्तमान का जो समय है न्यूक्लियर बम का समय नहीं है, वो है जैविक बम का समय। कोरोना वायरस के रूप में जैविक बम का समय है, जैविक हथियार का वर्तमान का दौर चल रहा है, जो न्यूक्लियर हथियार से कई गुना अधिक हानिकारक या कई गुना अधिक खतरनाक हो सकती है। जैसा कि आप देखे होंगे या आपको जानकारी होगा कि जो परमाणु हथियार का प्रयोग हुआ था 1945 में, उसमें जितने लोग मरे थे उससे अधिक लोग आज विश्व भर में मर चुके हैं कोरोना वायरस से। देखो, इस पर कल भी हमने डिस्कस किया था। डीआरडीओ की कोरोना रोधी दवा टू जी डी जी जल्द आएगी बाजार में। तो ये दवा को जो है परमिशन मिल गया है और ये जल्द बाजार में आएगी। ये दवा जो है एक पाउडर के रूप में होगी, जो पिलाने पे, जो मरीज को पिलाने पे उसमें ऑक्सीजन की जो कमी है वो कमी इमीडिएटली दूर हो जाएगी, राइट। तो ये जल्द इस दवा को मार्केट में लाया जाएगा। देखो, मिड डे मील एक बहुत इंपॉर्टेंट परियोजना। मिड डे मील के तहत बच्चों के लिए हम मील का व्यवस्था करते हैं, बच्चों के लिए हम खाने का व्यवस्था करते हैं स्कूल के समय पे। अब जो है इसमें बुजुर्गों को भी शामिल किया गया। देश भर में अगर देखो तो फिलहाल 12 करोड़ बुजुर्ग हैं और 2050 में इसकी आबादी 31 करोड़ होने का अनुमान है। तो ऐसे बुजुर्ग जो बेसहारा हैं, जो गरीब हैं, जो लाचार हैं, उसे भी मिड डे मील दिया जा सकता है। इसके लिए सरकार शुरुआत कर रही है। तो सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि मिड डे मील परियोजना क्या है। देखो, जब हमने कुपोषण आपके साथ डिस्कस किया था तो हमने बोला था कि कुपोषण को दूर करने का एक तरीका मिड डे मील स्कीम है। मिड डे मील के माध्यम से कुपोषण को दूर किया जाता है। कैसे दूर किया जाता है, पहले मिड डे मील डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम ये भी डिस्कस कर लेंगे कि मिड डे मील के माध्यम से कुपोषण को कैसे दूर किया जा सकता है। देखो, मिड डे मील केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में देश भर में लागू किया गया था और इसके बाद 2004 में दिसंबर सितंबर 2004 में कार्यक्रम में व्यापक परिवर्तन करते हुए मेनू आधारित पका हुआ भोजन देने की व्यवस्था प्रारंभ की गई।
प्रतिदिन न्यूनतम 300 कैलोरी ऊर्जा और 8 से 12 ग्राम प्रोटीन और उच्च माध्यमिक स्तर पे, प्राथमिक माध्यमिक स्तर पे जो है 300 ग्राम कैलोरी, 300 कैलोरी ऊर्जा और 8 से 12 ग्राम प्रोटीन और उच्च प्राथमिक स्तर पे मतलब पाँचवें क्लास से लेकर आठवें क्लास के बीच में 700 कैलोरी ऊर्जा और 20 ग्राम प्रोटीन देने का प्रावधान किया गया। मतलब एक से लेकर के पाँच तक की जो क्लास होगी, एक से लेकर के चार तक क्लास जो होगी वो उसमें जो है 300 कैलोरी ऊर्जा और 8 से 12 ग्राम प्रोटीन प्रत्येक दिन देने का प्रावधान है। और पाँच से लेकर के आठ क्लास जो होगी उसमें 700 कैलोरी ऊर्जा और 20 ग्राम प्रोटीन डेली देने का प्रावधान किया गया। क्लास एक से लेकर एट तक इसको रेगुलेट किया जाता है। और देश भर में जो मदरसा है, समग्र शिक्षा अभियान के तहत जो मदरसा है उस मदरसा को भी इसमें शामिल किया गया है। आंकड़ों के अनुसार देश में लगभग 9.17 करोड़ छात्र, लगभग साढ़े नौ करोड़ छात्रों को इसमें शामिल किया गया है। अब इसमें बुजुर्ग को भी शामिल किया गया है, बेसहारा बुजुर्ग को। अब देखो, मिड डे मील परियोजना एक बहुउद्देशीय परियोजना है, राष्ट्र के भावी विकास में पोषण एवं विकास से जुड़ा हुआ है। इसका उद्देश्य निम्नलिखित है। पहला उद्देश्य यह है कि प्राथमिक शिक्षा में सार्वजनिकरण को बढ़ावा दिया जाए। दूसरा है कि विद्यालय में छात्रों के नामांकन में वृद्धि होना चाहिए और छात्रों को स्कूल आने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, इसलिए जरूरी है। तीसरा है कि स्कूल ड्रॉप आउट को रोकना है। और चौथा है कि बच्चों के पोषण संबंधी स्थिति में वृद्धि तथा सीखने के स्तर को बढ़ावा देना है। तो इसलिए सरकार मिड डे मील परियोजना लाई है। अब देखो किस तरह से मिड डे मील परियोजना में के माध्यम से कुपोषण को दूर किया जाता है। एक तो मिड डे मील के माध्यम से जो है सरकार जो है दलहन दे रही है, दाल भी दे रही है, प्रोटीन युक्त खाना दे रही है, तो उसके माध्यम से कुपोषण को दूर किया जा सकता है। दूसरी है कि मिड डे मील में जितना भी बच्चे आते हैं नॉर्मली वो सब गरीब परिवारों से आते हैं, कुपोषण की समस्या वहाँ पे अधिक है, तो उस माध्यम से कुपोषण हम दूर कर सकते हैं। तीसरा यह है कि मिड डे मील में ही इम्प्रूवमेंट की बात की जा रही है। सरकार जो है फूड फोर्टिफिकेशन परियोजना सरकार लाई थी कि किस तरह से जो खाना है, जो अन्न है, उस अन्न में फूड फोर्टिफाइड कर दें, यानी अन्न में जो है हम जिंक डाल दें, ऐसा अन्न उपज उपजाएँ हम जिसमें जिंक की प्रचुरता हो, जिसमें लोहा की प्रचुरता हो, जिसमें विटामिन्स की प्रचुरता हो, जिनमें मिनरल्स की प्रचुरता हो। तो इस तरह की अन्न जो उपजाने की परियोजना है उसको कहा गया फूड फोर्टिफिकेशन, राइट। तो उस तरह का अन्न अगर हम उपजा लेते हैं और उस अन्न को अगर हम देते हैं मिड डे मील के माध्यम से बच्चों को देते हैं, तो ऐसे कंडीशन में वो उसमें जिंक इनरिच्ड होगा, उसमें आयरन इनरिच्ड होगा, मिनरल इनरिच्ड होगा उसमें, तो कुपोषण की समस्या का समाधान इस रूप से हो सकता है। तो इसके लिए सरकार काम कर रही है, फूड फोर्टिफिकेशन में भी सरकार काम कर रही है और बेसहारा बुजुर्ग को इसमें जोड़ दिया गया है, तो इस माध्यम से भी हम कुपोषण को दूर कर सकते हैं।
देखो, कल हमने डिटेल से डिस्कस किया था भारत यूरोपीय यूनियन संबंध के बारे में, वहीं पे कुछ पॉइंट दिया हुआ है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में चौतरफा सहयोग करेगा भारत यूरोपीय यूनियन। तो जैसा कि हम देख रहे हैं, कल भी हमने आपको बताया था कि हिंद क्षेत्र में, हिंद महासागर का जो क्षेत्र है वहाँ पर रीयूनियन आइलैंड है। मैप पे अगर आप देखोगे तो मिल जाएगा आपको, चेक करना जाकर के, Reunion island. Reunion island France का है। डिएगो गार्सिया जो है हिंद महासागर में एक टापू है, वो अमेरिका का है, और दोनों ही भारत को सहयोग करते हैं। तो हिंद प्रशांत क्षेत्र में भी हमें सहयोग के लिए ज़रूरत है यूरोपीय यूनियन का। देखो, इस टॉपिक में मैं डिटेल से डिस्कस कर दूंगा। पंद्रहवां वित्त आयोग जो है वो काफ़ी रिकमेंडेशन दिया और उसके रिकमेंडेशन को आपको समझना होगा, क्योंकि ये रिकमेंडेशन 2021 से लागू हो चुका है और 2026 तक के लिए लागू है। इसमें पंचायतों के लिए कई प्रोविज़न किया गया, इसमें हेल्थ सुधार के लिए कई प्रोविज़न किया गया। तो मैं डिस्कस कर दूंगा एक दिन हेल्थ के लिए, एक दिन डिस्कस कर दूंगा आपको पंचायती राज व्यवस्था में क्या इम्प्रूवमेंट की चर्चा किया गया। लेकिन पंद्रहवें वित्त आयोग के रिकमेंडेशन के आधार पे ही 9 करोड़ रुपया की जो है परियोजना जो है मिली है, 9 करोड़ रुपया जो है मिला है पंचायतों को। पंद्रहवें वित्त आयोग के रिकमेंडेशन के आधार पर 9 करोड़ रुपया पंचायतों को दिया गया। अब ये बात समझना चाहिए आपको कि अभी कोरोना महामारी के समय में अगर हमें कोरोना महामारी को निपटना है तो ज़रूरी है कि हमें पंचायतों को सशक्त बनाने की ज़रूरत है, ज़रूरी है कि हमें स्थानीय निकायों को सशक्त बनाने की ज़रूरत है। और इसी को देखते हुए पंद्रहवें वित्त आयोग ने रिकमेंडेशन दिया था कि पंचायतों को आप जून 2021 तक जो है 9000 करोड़ रुपया देंगे। सरकार ने जून 2021 से पहले मई 2021 में ही पंद्रहवें वित्त आयोग के इस रिकमेंडेशन को मान लिया, क्योंकि वर्तमान में हम कोविड के सबसे खतरनाक दौर में जी रहे हैं और ऐसे कंडीशन में अगर हमें कोविड पे काबू पाना है, कोरोना महामारी पे काबू पाना है, तो ज़रूरी है हमें पंचायतों को सशक्त करना और पंचायतों को सशक्त करने के लिए हमें पैसे देने की ज़रूरत है। तो एक बार पढ़ लेना यहाँ पे किस राज्यों को कितना दिया हुआ है, वो यहाँ पे दिया हुआ। देखो एक बार यहाँ भी इसको भी पढ़ सकते हैं। वैक्सीन पे फिलहाल पाँच परसेंट का जीएसटी लग रहा है, तो विपक्ष काफ़ी आलोचना कर रही है। तो विपक्ष के आलोचना के जवाब में जो हमारे देश के वित्त मंत्री हैं उन्होंने कहा है कि अगर हम पाँच परसेंट का जीएसटी नहीं लेंगे, एक तो पाँच परसेंट का हम जीएसटी लेते हैं तो उसमें हम सेवेंटी फीसदी हिस्सा उसमें राज्यों को जाता है, थर्टी परसेंट मेरे पास आता है और थर्टी परसेंट में भी हम आधे राज्यों को दे देते हैं और आधे मेरे पास रहता है, ठीक है। अगर हम राज जीएसटी नहीं लेंगे पाँच परसेंट तो ऐसे कंडीशन में वैक्सीन का जो मैन्युफैक्चर कर रहा है, जो सीरम इंस्टीट्यूट है, जो भारत बायोटेक है, जो वैक्सीन को बना रही है, उसको इनपुट क्रेडिट टैक्स का इस्तेमाल वो नहीं कर पाएगा और इनपुट क्रेडिट टैक्स का इस्तेमाल नहीं कर पाएगा तो वैक्सीन महंगा हो जाएगा। तो इसी के बारे में यहाँ पे दिया हुआ, महंगा वैक्सीन होगा तो इसका नुकसान भारत की आम जनता को होगा। देखो आज का मुद्दा है कोरोना का तीसरा लहर, जो कोरोना की तीसरी लहर आने वाली है उसको लेकर के यह मुद्दा दिया हुआ है। प्रत्येक मंडे को एक मुद्दा देता है, आप इसको देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, पढ़ सकते हैं। एक पूरा पेज समर्पित होता है मुद्दा को लेकर के, जब भी मुद्दा आता है एक पूरा पेज समर्पित होता है और इस पूरे पेज पे तीसरे कोरोना जो लहर आने वाली है उसको लेकर के दिया हुआ। बदलाव की मांग करती जीवन शैली। देखो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है एक डाटा जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप इसको लिख भी सकते हैं कि भारत में प्रति दस हज़ार व्यक्तियों पे 8.6 चिकित्सक हैं। यानी भारत में अगर एक लाख पे कर दिया जाए तो छियासी चिकित्सक हैं प्रति एक लाख पे। प्रति दस हज़ार पे छः बेड हैं, वेंटिलेटर वाले बेड की संख्या और कम है। तो ये जो है भारत में जब भी चिकित्सा पे लिखना होगा तो आप चिकित्सा की कमियों को रेखांकित करते हुए लिख सकते हैं, ये डाटा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। बाकी इस न्यूज़ में कुछ खास नहीं है, इसलिए हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे। अब देखो इस पर हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे कि कोरोना लहर संक्रमण के दूसरी लहर का निदान है। इसको खुद से भी आप लोग पढ़ लेना, मैं पॉइंट वाइज डिस्कस कर देता हूँ। नौ पॉइंट इसमें बताया गया है कि कोरोना के दूसरी लहर का क्या निदान हो सकता है, क्या सॉल्यूशन हो सकता है। देखो पहला जो समाधान बताया गया, कोरोना की जो दूसरी लहर चल रही है वर्तमान में, उसका पहला समाधान बताया गया राइटर के द्वारा कि शहरों से जो गांव में लौट रहे लोग हैं, जो गांव में लौट रहे मजदूर हैं, तो उसे सबसे पहले कोविड नियम का पालन करना चाहिए। यानी अगर वो गांव में लौट रहे हैं तो सबसे पहले अपने आप को क्वारंटाइन कर लें, चौदह दिन अपने आप को किस जो है किसी कमरे में बंद रखें, किसी से बातचीत, किसी से जो है संपर्क में नहीं आए ताकि कोरोना स्प्रेड ना हो। और साथ ही साथ गांव में जो है स्वास्थ्य ढांचा को मजबूत किए जाने की आवश्यकता है। तो ये पहला पॉइंट है इनका। दूसरा है कि केंद्र, राज्य और पंचायत की मशीनरी एक स्तर पर मिलकर काम करें। देखो कोरोना महामारी के समय में सबसे इंपॉर्टेंट है कोऑर्डिनेशन, केंद्र और राज्य के बीच में, सेंटर और स्टेट के बीच में, और स्टेट और जो लोकल मशीनरी है, जो पंचायती राज व्यवस्था है, इसी समय कोरोना महामारी के समय में ही पंचायती राज व्यवस्था का सबसे इम्पोर्टेंट महत्ता होता है, राइट। पंचायती राज व्यवस्था जो हमने अपनाया था तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा, उसकी सबसे अधिक इम्पोर्टेंस इसी समय में दिखती है। तो ऐसे कंडीशन में हमें कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है, हमें एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने की ज़रूरत है। अब देखो, ऑक्सीजन, दवाई आदि के स्तर पे जो कालाबाजारी है उस कालाबाजारी को रोकने की ज़रूरत है। ऑक्सीजन को लेकर के, दवाई को लेकर के, एम्बुलेंस वगैरह को लेकर के, हर एक चीज़ को लेकर के मार्केट में कालाबाजारी है, तो सरकार को इसे सख्त से सख्त लहजे में निपटने की ज़रूरत है, इसे हमें रोकने की ज़रूरत है। टीकाकरण की रफ्तार में वृद्धि करना चाहिए। निश्चित तौर पे टीकाकरण काफ़ी स्लो है भारत में, तो राइटर का कहना है कि टीकाकरण की रफ्तार में वृद्धि करना चाहिए। 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को तीसरी लहर प्रभावित कर सकती है, निश्चित तौर पर उन्हें तीसरी लहर प्रभावित कर सकती है। तो अभी जो हमें वैक्सीन बनाना है वो ऐसा वैक्सीन डेवलप करना है जो 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए कारगर हो। वर्तमान में जो भी वैक्सीन बना है वो 18 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के लिए बना है। कुछ वैक्सीन है जैसे फाइजर वगैरह है, वो 11 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों को दे दिया जा सकता है, लेकिन 11 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए कोई वैक्सीन नहीं बना है। तो कोरोना महामारी का तीसरा लहर आने वाला है, उसके लिए हमें पहले से तैयार रहना चाहिए, उसके लिए हमें रिसर्च करना चाहिए और 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए भी वैक्सीन डेवलप करनी चाहिए। देश के अंतर्राज्यीय सीमाओं को सील करते हुए कम से कम 2 सप्ताह का पूरा लॉकडाउन करना चाहिए, कंप्लीट लॉकडाउन करना चाहिए, यानी बिहार से कोई यूपी ना आए, यूपी से कोई झारखंड ना जाए, इस तरह से कंप्लीट लॉकडाउन किया जाना चाहिए, पूरा सीमा को सील कर दिया जाना चाहिए। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने की ज़रूरत है, जैसे ऑक्सीजन सुविधा युक्त बेड होना चाहिए, वेंटिलेटर होना चाहिए, दवाई होना चाहिए, स्वास्थ्यकर्मी, सबसे अधिक समस्या स्वास्थ्यकर्मी को लेकर के है, ये होना चाहिए। रैपिड एंटीजन टेस्ट की जगह आरटीपीसीआर टेस्ट पे जोर दिया जाए, क्योंकि रैपिड एंटीजन टेस्ट में भी कई बार ऐसा होता है कि पॉजिटिव लोग जो है, कोरोना पॉजिटिव लोग जो हैं उसका भी रिपोर्ट नेगेटिव आता है, इसलिए आरटीपीसीआर टेस्ट पे हमें जोर देने की ज़रूरत है। तो ये सारा का सारा बात राइटर के द्वारा कहा गया है कि जिसके माध्यम से हमें कोरोना के दूसरे संक्रमण को हम रोक सकते हैं। बाकी आप लोग एक बार पढ़ लेना खुद से। देखो, एफपीआई ने मई के पहले हफ्ते में निकाले हैं 5,936 करोड़ रुपया। तो हमें समझना होगा कि एफपीआई क्या होता है। देखो, दो चीज़ें होती है, एक तो एफडीआई होती है और एक एफपीआई होता है। एफडीआई क्या होती है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और एफपीआई क्या होती है? Foreign portfolio investment. जब हम किसी देश में, जब कोई भी इन्वेस्टर किसी देश में जाकर के वहाँ पे निवेश करता है किसी कप, किसी पर्टिकुलर कंपनी में, और एक तरह से उस कंपनी का स्वामित्व भी उसके पास होता है, तो उसे कहा गया एफडीआई।
जैसे मान लो फेसबुक ने इन्वेस्ट किया, कहाँ पे? इंडिया में इन्वेस्ट किया, और रिलायंस के साथ किसी परियोजना पे मिलकर काम कर रहा है, उस परियोजना पे इन्वेस्ट कर रहा है, यानी उस परियोजना परियोजना के लिए उसकी स्वामित्व जो है फेसबुक के पास भी है। जैसा कि हम सभी को पता है कि 10 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है रिलायंस में फेसबुक ने, तो वो उसने एफडीआई किया। एफपीआई में क्या होता है कि हमने किसी देश का कोई भी मान लो डिबेंचर खरीद लिया, जैसे मान लो अमेरिकन कंपनी है फेसबुक, फेसबुक का हमने कुछ शेयर खरीद लिया, तो एक तरह से फेसबुक में हमने निवेश कर दिया, अमेरिका में हमने निवेश कर दिया। अब देखो हमें ज़रूरत है आज पैसे की, हमें लग रहा है कि अमेरिका में जो है फेसबुक डूबने वाली है, हमने क्या किया, उस पैसे को निकाल लिया, शेयर को बेच दिया, सिंपल है। तो इस प्रक्रिया को कहा गया एफपीआई। एफपीआई के माध्यम से शेयर खरीद सकते हैं, बॉन्ड खरीद सकते हैं और अस्थायी तौर पे और समय पड़ने पे उसे बेच सकते हैं। तो एफपीआई जो है अगर निकाला गया है मई महीने में लगभग 6000 करोड़, तो ये सूचक है इस बात का कि देश से निवेशक जा रहा है। जो देश में निवेशक ने बॉन्ड खरीदा था, जो देश में निवेशक ने आ, शेयर खरीदा था, वो देश से निवेशक लौट रहा और उसका सबसे बड़ा रीज़न कोरोना है। लोगों को लग रहा है कि कोरोना महामारी के समय में भारत का आर्थिक विकास एक बार फिर अवरुद्ध होगा, सुस्त होगा, इसलिए निवेशक लौट रहे हैं। एक बार इसको भी देख लेना, काफ़ी फनी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि एक तरफ हम डिजिटल मार्केट पे बढ़ावा देने की बात करते हैं, हम डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, और दूसरी तरफ अभी मोबाइल का दुकान वगैरह बंद है, राइट। तो इसलिए इसको यहाँ पे इसी रूप में यहाँ पे दिया गया। देखो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है कि निर्यात जो है अस्सी फीसदी बढ़ा है। मई के पहले सप्ताह में सेवन पॉइंट जीरो फोर अरब डॉलर का निर्यात किया गया। काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, भारत के पर्सपेक्टिव से काफ़ी अच्छा है। देखो चीन ने दिया पाक को झटका, अब नहीं देना चाहता ऋण। चीन जो है फाइनली पाकिस्तान को अब ऋण नहीं देना चाहता है। चीन का मतलब पाकिस्तान में पूरा हो गया। चीन एक मतलबी कंट्री है जिसका मतलब पाकिस्तान में पूरा हो चुका। आप इसको समझो दूसरे तौर पे भी, चीन इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहता पाकिस्तान में? कि पाकिस्तान में वैसे भी चरमपंथी संगठन है, किसी परियोजना को पूरा होने नहीं देते हैं, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि चीन ने ऑलरेडी 400 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर लिया है। कहाँ पे है इन्वेस्टमेंट की चर्चा कर दी है, वो ईरान के साथ समझौता भी कर चुका है। तो ऐसे कंडीशन में चीन को ईरान के माध्यम से रास्ता मिल सकता है अरब सागर में आने का, तो उसे पाकिस्तान की उतनी खास ज़रूरत है भी नहीं। और पाकिस्तान ने जो चीन से कर्जा लिया था वो कर्जा चीन को चुकाने में असमर्थ है पाकिस्तान, राइट। तो ये सारा का सारा रीज़न है कि चीन का इंटरेस्ट धीरे धीरे पाकिस्तान में समाप्त हो रहा है। चलिए इतना ही न्यूज़ था, हाँ इतना ही न्यूज़ था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.